नमस्कार, Jugaadu Besty में आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत करते हैं और आज हम लोग बात कर लेते हैं कुछ अपनी सेहत की। वैसे तो आप लोगों ने अपने अपने हिसाब से अपनी सेहत को बरकरार रखने के लिए एक लंबी चौड़ी सी लिस्ट बनाई होगी और काफ़ी सारे लोगों की लिस्ट में ये नाम green Tea का शामिल भी होगा, पर जिन लोगों की लिस्ट में green Tea का नाम शामिल नहीं है तो उन लोगों से मेरी पर्सनल गुजारिश है कि वो लोग भी अपनी लिस्ट में इस green Tea के नाम को ज़रूर शामिल करें। अक्सर इसको हम लोग जानते हैं अपनी वेट लॉस ड्रिंक के नाम से, पर वेट लॉस करने के साथ साथ इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। तो दिन में कम से कम दो कप तो इसके ज़रूर ऐड करें और फिर देखिए इसके फ़ायदे। अक्सर हम लोग पीना भी चाहते हैं पर इसका जो स्वाद होता है तो काफ़ी कसैला होता है, काफ़ी कड़वा होता है, इस वजह से हम लोग इसको एक दो बार पी के इसको टाटा बाय बाय कर लेते हैं। पर आज मैं आपसे दस तरीके शेयर करूँगी। दस में से कोई ना कोई एक तरीका ऐसा होगा जिसका टेस्ट आपको ज़रूर भाएगा। तो चलिए देखते हैं वो कौन-कौन से टेस्ट हैं। कोई भी एक तरीका पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलें और अगर चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। और अब हम लोग देख लेते हैं कि वो दस तरीके कौन से हैं। देखिए, एक कप green Tea बनाने के लिए मैंने लिया हुआ एक कप पानी, बॉयल होने रख दिया मैंने, और साथ ही साथ मैं इसमें डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच green Tea लीव्स। और चूँकि हम लोग बना रहे हैं अपनी तुलसी फ्लेवर में, तो तुलसी की पत्तियों की भी ज़रूरत पड़ेगी, तो आप एक कप के लिए चार से पाँच आप तुलसी के पत्ते ले सकते हैं और थोड़ा सा आप इनको तोड़ के डाल देंगे तो इनका फ्लेवर पानी में बहुत अच्छे से आएगा। बस हम लोग इसको बॉयल होने देंगे दो से ढाई मिनट तक। दो से ढाई मिनट तक जब ये बॉयल होगा तो तुलसी का भी अच्छे से फ्लेवर आ जाएगा और जो हमारी green Tea लीव्स हैं इनका भी फ्लेवर अच्छे से आएगा। आप जब भी यूज करें तो इसी तरह से अपनी प्लेन नॉर्मल सी अपनी green Tea लें। जो टी बैग्स आते हैं हमारे फ्लेवर्ड पाउडर फॉर्म में होती है, हमें खुद भी नहीं पता होता है कि उस पाउडर फॉर्म में हमारी ये जो पत्तियाँ ये प्योर हैं या नहीं है। तो सब कुछ आप अपने हाथों से करें, अपने हाथों से अपने मन मुताबिक इसको दें, प्यारा सा फ्लेवर जो भी आपको पसंद है और यूज करें। देखिए बन गई हमारी। और बस आप, आप चाहें तो इसमें एक चम्मच शहद मिलाएं और इसको यूज करें। बहुत टेस्टी, बहुत सेहतमंद। ये तो हो गया हमारा एक तरीका। और सेम इसी तरीके से हम लोग अपनी दूसरी तैयार कर सकते हैं। जो हमारी दूसरी तरह की तुलसी होती है, स्वीट बेसिल, मरुआ, वन तुलसी, इसको बहुत सारे नामों से जाना जाता है। आप लोग जिस नाम से भी जानते हैं पर जानते ज़रूर होंगे। इसको हम लोग एग्जैक्टली उसी तरह से बनाएंगे जैसे हमने अभी पहले अपनी तुलसी चाय बनाई। हाँ, बस एक बात आपसे ज़रूर कहना चाहूँगी कि इसका जो हमारा मरुआ का फ्लेवर है ना, तो इतना एग्जॉटिक है ना कि आपको यकीनन पसंद आने वाला है और पहले वाली तुलसी के फ्लेवर को आप भूल जाएंगे अगर आपने इसको यूज कर लिया।
बहुत बेहतरीन स्वाद है, तो एक बार यूज करिएगा। बस देखिए बन गई। इसमें ही भी अगर आप चाहें तो एक चम्मच शहद मिलाएं, नहीं चाहते हैं तो बिल्कुल मत मिलाएं, ऐसे ही बहुत प्यारी लगेगी। और देखिए तीसरे नंबर पर हम लोग अपनी पियेंगे ऑरेंज टी। ऑरेंज के लिए हम लोग ऑरेंज नहीं यूज करेंगे, ऑरेंज के छिलके हम लोग यूज करेंगे। देखिए इस तरह से छिलके आप धुल के निकाल लें, फ्रेश ऑरेंज होगा तो थोड़े से इसमें एक दो टुकड़े डालने हमें पूरे के पूरे ऑरेंज के इसमें छिलके नहीं डालने, क्योंकि काफ़ी इसमें जो हमारे छिलकों में से जो ऑयल निकलता है तो काफ़ी हार्ड होता है, तो बहुत ज़्यादा छिलके आप डाल देंगे तो एक कड़वा सा स्वाद आएगा, आप नहीं पी पाएंगे। तो थोड़े से दो तीन टुकड़े डालें और फिर इसका फ्लेवर देखिए कितना मज़ा आता है। और इसमें भी बस वही, अगर आप चाहते हैं तो एक चम्मच शहद मिलाएं, अगर नहीं चाहते हैं तो ऐसे ही पिए, बहुत बेहतरीन लगेगा। शहद बिल्कुल ऑप्शनल है आपके लिए, आप चाहते हैं तो मिला लें, नहीं चाहते हैं तो छोड़ दें इसको। और अब बारी है हमारे चौथे फ्लेवर की। तो चौथे में हम लोग लेंगे लेमन। एक लेमन मैंने काटा हुआ है और मैंने इसको छिलके समेत काटा हुआ है, क्योंकि इसके छिलके बहुत फ़ायदेमंद होते हैं। पर एक बात आप ध्यान रखें, छिलकों में जो ऑयल होता है हमारा तो काफ़ी हार्ड होता है, तो इसमें भी वही जैसे हम मैं, मैंने बताया ऑरेंज पील के लिए, उसी तरह से इसको भी जब डालें तो बहुत कम मात्रा में डालें, क्योंकि काफ़ी हार्ड होगा तो पीने में थोड़ा सा आपको अजीब सा लग सकता है, तो इसलिए थोड़ा सा इसमें डालें। दो स्लाइस आप डाल दें एक कप में, बहुत है। और बस थोड़ी सी पत्ती डालें, दो से ढाई मिनट बॉयल करें और बस छान के निकाल लें। अब अगर आपको शहद से प्रॉब्लम नहीं है, मीठे से प्रॉब्लम नहीं है, तो आप इसमें एक चम्मच शहद ज़रूर ऐड करें, क्योंकि इसका लेमन का और शहद का जो कॉम्बिनेशन होता है तो बहुत अच्छा लगता है हमें पीने में भी और हमारी सेहत के लिए भी। ये देखिए, बस इसका खट्टा मीठा सा स्वाद किसी को ना पसंद आए ऐसा हो ही नहीं सकता। ये वाला फ्लेवर तो आप सभी को पसंद आने ही आने वाला है। तो देखिए हम लोगों ने कितने सारे फ्लेवर तैयार कर लिए अपनी सिंपल सी green Tea से, है ना, बहुत पसंद आने वाला है। और पांचवें नंबर पे हम लोग लेंगे अपनी जिंजर। जिंजर फ्लेवर में भी हम लोग बना लेते हैं। बस हमें अपनी जिंजर अदरक धुलनी है थोड़ी सी, हम लोग ग्रेट करके इसमें डाल देंगे। पर जिंजर हम लोग इसमें पानी में पहले डालेंगे, पत्ती बाद में डालेंगे, क्योंकि इसका जो फ्लेवर होता है थोड़ा सा टाइम लेता है, बॉयल होगा पानी थोड़ा सा, तब इसमें फ्लेवर आएगा। और ये जो पत्ती होती है ये हमें सिर्फ दो से तीन मिनट तक ही बॉयल करनी है, इसलिए मैंने पहले जिंजर डाल दी और बाद में मैंने डाली पत्ती। बस इसको भी हम लोग पत्ती डालने के बाद आप फिर से इसके, इसको दो से ढाई मिनट तक बॉयल करें, पत्तियों का भी फ्लेवर आ जाएगा, आपकी अदरक का भी फ्लेवर आ जाएगा और बढ़िया सी आपकी एक अदरक वाली चाय बनके हो जाएगी तैयार। बस इसमें भी आप चाहें तो एक चम्मच शहद मिलाएं और इसको गर्मा गर्म इंजॉय करें।
शहद का कॉम्बिनेशन जितने भी मैंने तरीके बताए हर एक के साथ फिट बैठता है। अगर आपको शुगर की प्रॉब्लम नहीं है या कोई और शहद से प्रॉब्लम नहीं है तो आप अपनी किसी भी, जितने भी मैंने मेथड बताए आगे भी बताऊंगी, आप किसी में भी शहद को मिला सकते हैं। बहुत एक बेहतरीन कॉम्बिनेशन हमारा बनता है, बहुत बेहतरीन टेस्ट भी आता है। देखिए छठवें नंबर पर मैं ले रही हूँ अपना मिंट। मिंट के लिए मेरे पास ताज़ा मिंट नहीं है तो देखिए मैं सिर्फ इसमें अपनी green tea leaves ही बॉयल कर रही हूँ। आपके पास अगर ताज़ी पत्तियाँ हैं तो ताज़ी जैसे हम लोगों ने तुलसी की बनाई उसी तरह से ये पत्तियाँ भी आप क्रश करके डाल सकते हैं, पानी में बॉयल हो जाएंगी, इनका फ्लेवर आ जाएगा। चूँकि मेरे पास नहीं है तो देखिए सिर्फ मैंने पत्ती बॉयल करी और ये मेरे पास पाउडर फॉर्म में सीजन के टाइम पे मैं जनरली इनको सुखा के इसको पाउडर बना के रख लेती हूँ। अभी इस समय बहुत मुश्किल से मिलता है पुदीना, तो इसलिए मेरे पास नहीं है, तो इसी पाउडर को मैं यूज करूँगी। और पाउडर फॉर्म में होने के बावजूद भी इसमें बहुत अच्छा सा हमारा इसमें फ्लेवर बरकरार रहता है सूखी पत्तियों में भी। बस इसमें आपको जितना भी टेस्ट पसंद है उतना डालें। मुझे ज़्यादा पसंद है पुदीने का फ्लेवर तो मैंने इसमें थोड़ा सा ज़्यादा डाला हुआ है। थोड़ा सा डालें शहद, बस अपनी इस पुदीना चाय को गरम गरम एंजॉय करें। और देखिए सातवें नंबर पर हम लोग ले लेते हैं अपनी दालचीनी। जैसे अभी तक हमने अपनी सारी बनाई सेम इसी तरीके से हमें दालचीनी की भी बनानी। चाहे तो आप दालचीनी का ये पाउडर फॉर्म में यूज कर सकते हैं और चाहे तो एक छोटा सा टुकड़ा डालें, पानी में बॉयल होने दें और लास्ट में शहद मिला के यूज कर लें। आठवें नंबर पर हम लोग यूज कर सकते हैं अपनी इलायची। इलायची आप मोटी वाली यानी कि काली वाली या हरी वाली दोनों यूज कर सकते हैं, पर हरी वाली का फ्लेवर आपको ज़्यादा भाएगा तो आप उसको भी इसी तरह से तैयार कर सकते हैं, शहद मिला के एंजॉय कर सकते हैं। नौवें नंबर पर हम लोग इसमें थोड़ी सी काली मिर्च भी ऐड कर सकते हैं तो आपको काली मिर्च के फ्लेवर में green tea मिलेगी। और दसवें नंबर पर ना हम इन सबों का कॉम्बिनेशन भी यूज कर सकते हैं। इनमें से कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है जिसको आप किसी के साथ नहीं यूज कर सकते। आप चाहें तो सबों को एक साथ मिक्स करके बढ़िया सी अपनी green tea enjoy करें, या चाहें तो कुछ दो या चार चीज़ों का कॉम्बिनेशन बना के यूज़ करें, बहुत बेहतरीन लगेगा। जिस green tea का फ्लेवर आपको कभी नहीं पसंद आए उसका फ्लेवर आपको इतना भाने वाला है कि आप भी अपनी सेहत के खजाने में ये दो कप green tea के ज़रूर ऐड करने वाले हैं। तो करिएगा क्योंकि बहुत सेहतमंद है। जल्दी हाजिर होती हूँ अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए गर्मा गर्म green tea ज़रूर इंजॉय करें। Thank you.